बॉल में चिप, मिक्स रियलिटी हेडसेट, चार्जिंग वाला बैट, क्या इनमें से कोई बात सच भी है? लेकिन ipl में ऐसी ऐसी चीजें यूज की जा रही है, जैसे कि धोनी के हेलीकॉप्टर शॉट की स्पीड को नीचे से ऊपर तक कैमरा से मेजर करने के लिए यूज किया जा रहा है। और क्या चल रहा है बिहाइंड द सीन, सारे राज आपके सामने खोले जाएंगे। तो टॉप टेन वियर्डेस्ट Technology जो आज ipl में यूज की जा रही है उनके बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहली चीज 360 कैमरा यूज किया गया है, जो एक नॉर्मल बात है, चारों तरफ नजर रखने के लिए ऐसा किया गया होगा। लेकिन ऐसे 100 कैमराज इंप्लीमेंट किए गए हैं स्टेडियम में। धोनी भाई मैच जीतकर स्टंप उखाड़ ले जाते थे, जिसको देखकर ऐसी स्टंप इंप्लीमेंट की गई है जिनमें सेंसर्स लगे हुए हैं और वो ग्लो करती है जब उनसे कोई चीज़ टच हो जाती है। अब इसकी प्राइसिंग एक आईफोन 13 प्रो मैक्स के बराबर चली जाती है और उनके ऊपर रखी जाने वाली जो गिल्ली होती है उसकी प्राइसिंग अराउंड 2 लाख रुपए तक चली जाती है। अब इनमें क्या है ऐसा, तो वही बैटरीज एंड मोशन सेंसर इनमें लगे हुए होते हैं एंड ये इतने हार्ड बनाई जाती है कि इन पर बॉल लगने पर भी बैटरीज इधर उधर नहीं होती। अब गर्मी तो बहुत होती है, जिसको स्टेडियम में मापने के लिए जब बॉल एंड बैट साथ में स्ट्राइक करते हैं तो हीट प्रोड्यूस होती है, उसको मेजर करने के लिए यहाँ पर थर्मल कैमराज लगाए जाते हैं जो बेसिकली कुछ ही दूरी से हीट प्रोड्यूस करने पर मेजर कर सकते हैं। लेकिन स्टेडियम के बाहर से बाउंड्री पर ये लगे हुए होते हैं जो सारा मामला जान लेते हैं। एंड मतलब इसकी प्राइसिंग की अगर बात करें तो अराउंड 2.5 करोड़ तक चली जाती है। अब इतना महंगा कौन लेकर आएगा, तो रेंट पर भी ले सकते हैं, इंडियन जुगाड़ू है यार। जो पर डे रेंट की अगर बात करें तो 5 टू 6 लैक्स में आ जाती हैं। नेक्स्ट अगर बात करें फ्लाइंग फॉक्स, जिसको देखकर लगता है ये स्पाइडरमैन की याद दिला रहा है और इसे इसलिए spidercam भी बोला जाता है, जिसको स्पाइडरमैन ने अपने जाल पर लटकाया हुआ है। ये पूरे ग्राउंड को कवर कर सकता है, जिसको ऑपरेट करने के लिए कैमरामैन सॉफ्टवेयर्स का यूज करते हैं। नेक्स्ट ultra edge, मतलब कि एज के लिए अलग से कैमराज यहाँ पर होते हैं। कभी किसी अलग एंगल से स्लो फास्ट या बॉल आती है तो पता नहीं चलता, जिसको पूरा करने के लिए उन्होंने यूज किया जाता है ultra edge कैमराज का। अब धोनी सिक्स मारता है तो कैसे नापते हैं उसे, मतलब कि बॉल जहां पर गिरी है दो आदमी इंची टेप लेकर जाते हैं और नापते हैं। मुझे ऐसा ही लगता था पहले की अगर बात करें तो, लेकिन फिर मैंने गूगल का सहारा लिया और पता चला कि S is equal to U T plus half A T square. अब कैलकुलेट तुम खुद कर सकते हो, मुझे इतनी मैथ्स नहीं आती। अब नो बॉल कैप्चर कर पाना बहुत मुश्किल हो गया है, क्योंकि सभी बॉलर्स अपने अपने स्टाइल से बॉल डालते हैं, जिसका पता करने के लिए बॉलर के आर्म पर एक डिवाइस अटैच किया जाता है जो हैंड मूवमेंट कैप्चर करके नो बॉल, ऑफ स्पिन बाकी सबका पता लगा लेते हैं। अब कुछ टाइम पहले एक न्यूज़ बहुत वायरल हुई थी कि cricket बॉल्स में चिप आती है, जिसको बताया जा रहा था, और ये पूरी तरीके से सच है, क्योंकि बॉल्स की रोटेशन स्पीड बाकी चीज़ें मेज़र करने के लिए ऐसा किया गया है, जिसका एक्चुअल बॉल की तरह ही वेट एंड लुक्स हैं, जो ipl वगैरह से इम्प्लीमेंट की जा रही है, लेकिन अभी इंटरनेशनल प्लेयर्स के लिए इसे यूज नहीं किया गया है।
चीटिंग करता है तू।
थ्री डी पाथ जो cricket में आपको दिखाया जाता है, ऐसे 50 प्लस थ्री डी इंटरेक्शन कैमराज इंप्लीमेंट किए जाते हैं स्टेडियम की अगर बात करें तो।
ऐसे ही बॉल्स फेंकने के लिए मशीन्स का यूज किया जाता है, जिसमें फास्टेस्ट बॉल 161 किलोमीटर पर हावर की स्पीड से फेंकी गई थी, जो शायद कम हो सकती है, रियलिटी में इससे भी ज़्यादा हो सकती है या कम भी, क्योंकि बहुत सारे फास्ट बॉलर्स हैं, उनकी स्पीड अभी तक मेजर नहीं की गई। इन मशीन्स का इस्तेमाल ट्रेनिंग के लिए करते हैं ताकि किसी दूसरे प्लेयर की ट्रेनिंग डिस्टर्ब ना हो पाए। अब cricket में DRS technology का यूज़ किया जाने लगा है, जो बेसिकली मशीन्स कैप्चर करती हैं, जिसके बॉल सेंटर पर पता करने के लिए किया जाता है। 300 फ्रेम्स पर सेकंड की स्पीड तक ये कैप्चर कर पाती है। और Technology cricket में इतने ज़्यादा हो गई है कि क्रिकेटर को प्रॉब्लम होने लगती है खेलते टाइम की। अगर बात करें तो कभी-कभी रोबोट्स खराब हो जाती हैं बीच में ही और ऐसे ही राउंड मूव्स करने लगते हैं, पैरों के बीच आ जाते हैं। स्टीव स्मिथ को डिस्टर्ब भी कर दिया गया था एक बार की अगर बात बताएं, ये ग्राउंड में मूव करते रहते हैं और कभी-कभार पिच पर भी चले जाते हैं। लास्ट में बात करें मिक्स रियलिटी हेडसेट की तो super smooth VR IPL experience आप घर पर भी ले पाओगे। अभी तो ये किसी के पास नहीं है, अभी ये Technology टेस्टिंग के लिए कुछ ही लोगों को दी गई है। वैसे मुझे cricket में कुछ इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन इन Technology के बारे में जानकर मुझे बहुत भयंकर फील हुआ। अब आपको वीडियो कैसी लगी लाइक करके बता दो और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर दो।